देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने पानीपत से बेटी बचाओ बेटी पडाओं का नारा दिया था लेकिन पानीपत में लगातार इस तरह की घटनाई सामने आ रही हैं बीते दिन ही एक ऐसी खबर सामने आई थी जिसमें एक भूर्ण नाले में मिला था लेकिन आज एक ऐसी ही घटना ने शहर को एक बार फिर शर्म सार कर दिया है ताजा मामला पानीपत के किला थाना शेत्र का है जहां एक सब्ता भर की बच्ची को छोड़ कर एक कल्योगी मा फरार हो गई बच्ची की रोने की आवाज सुनी तो वे परिवार सहम गया जिसके घर के सामने ये मासूम बच्ची लावारिस हालत में पड़ी हुई थी उन्होंने इंसानियत को दिखाते हुए बच्ची को उठाया और उसे दूद्धी पिलाया और बाद में पुलिस को सूचित किया पुलिस मौके पर पहुँची और बच्चे को कबजे मिले कर सी डबल्यू सी के सयोग से सामाने अस्पताल में भरती कराया फिलाल बच्ची की हालत सामाने बताई जाती है थाना के ला पुलिस घटना की जाच के लिए आसपास लगे सेसी टीवी क्यामरे खंगाल रही है एड़ीट है और उसका ट्रेट में चल रहा है जब आप से मुके पर गए एक तो तीस हारात में बती थी पच्ची ठीक थी वह उसको दूदा पला रहे थे जिनके पास थी रात को तो उन्होंने मैंने उनसे पूचा भी आप रात को नहीं आए वो उन्हों कह रहा है हम 11 बज सब्सक्राइब मैंने आज बिल्कुल ठीक है डाक्टर नों से चैक अप कराया गया है जो डाक्टर नों बिल्कुल तांदरुस्त बताया है जो आप उसका ट्रेट मेंट चलेगा जैसा भी आके कारवए होगी तो तो कितने दिनी की लग दी लग दी तो चार या पांच दिन पता रहे हैं और उसके ड्रीवली भी ऐसे है जैसे दाइव गरा ने की हो कोई जब वहां से लेक आये जहां पर रात को मिली बच्टी ना किसी की तरह कोई निशान निये कोई वहां पर सिटी सी कैमरे चेक किया है जो कि वहां पर कैमरे जिन्हों ने लगवाए तक बन रहे हैं तो उपर कमीज थी निचे तो नंगना वस्ता में थी तो किस समय की गटना है सब्सक्राइब यह रात सुभी आया फोन मरे रात किस टेम की गटना यह रात 11 बज़े के रहे हैं उन्होंने यह बता भी रात 11 बज़े जैसे नहीं बातरम करने के लिए तो एक बच्च बच्ची के बारे कोई पता नहीं चल सब्सक्राइब